आज हम एक किसान शिवजी प्रसाद जी से मिले, जिनका जीवन यापन सिर्फ गोभी के बीज बेच करके होता है। वो अपने खेतों में गोभी के बीज तैयार करते हैं और उसको मार्केट में या फिर किसानों से बेच करके अपना जीवन यापन चलाते हैं। तो चलिए उनसे मिलते हैं। स्वागत है आपका youth agriculture के एक और नए एपिसोड में। मित्रों, अभी हम लोग हैं बरौली के पास बभनौली गांव में और यहाँ पे हमारे साथ हैं शिवजी प्रसाद जी, जो कि गोभी के बीज का काम करते हैं और ये हर साल गोभी की अलग अलग वैरायटी का बीज तैयार करते हैं और उसको मार्केट में या फिर किसान को सप्लाई देते हैं। इनसे इस संबंध में कुछ जानकारी लेंगे, कुछ सुझाव लेंगे। तो शिवजी प्रसाद जी, सबसे पहले ये बताइए, कितना दिन से इस काम को कर रहे हैं आप?
होइए गए पाँच छः पाँच छः छः साल।
छः साल, छः साल से लगभग इस काम को कर रहे हैं। और लगभग कितने खेत में आप?
ढाई बीघा तक।
ढाई बीघा, मतलब ढाई बीघा खेत में ये गोभी का बीज तैयार करते हैं। सबसे पहले ये बताइए कि इसमें समय कितना लग जाता है?
छः महीने दिन।
छः महीना। जैसे कि और इसको तैयार करने के लिए अगर कोई और किसान मतलब इसको बनाना चाहे गोभी के भी, हालांकि हर किसी के बस की बात नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कोई थोड़ा बहुत अगर इसको तैयार करना चाहे तो उसके लिए क्या सुझाव होगा आपका?
अब वही माने हमसे भेंट करेंगे तभी ना हम सुझाव देंगे।
सही बात है, मतलब आपसे अगर मुलाकात, अगर वीडियो देख करके वे लोग थोड़ा बहुत अगर कुछ करना चाहते हैं तो हो सकता है कि नहीं?
हो सकेगा, लेकिन दिक्कत तो होगा। जब तक ले भेंट नहीं करेंगे तब तक ले तो दिक्कत है।
हाँ, तो अगर मतलब अगर कोई आदमी चाहता है, कोई फार्मर चाहता है कि हाँ अगर इस तरह के तरीका से कोई काम करना है, इसके बारे में कोई ट्रेनिंग लेना, इनका नंबर भी मैं स्क्रीन पर डाल दूंगा, उसके माध्यम से इनसे संपर्क कर सकता है। किसी को बीज चाहिए तो उसके लिए भी इनका नंबर मैं स्क्रीन पे दे दूंगा, उसके लिए भी आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। कौन कौन सी वैरायटी का बीज आप यहाँ पे लगाते हैं?
फास्ट कतिका, फास्ट अगहनी, लेट अगहनी, पूसी।
मतलब अगहनी, कतकी, पूसी, तीन तीन महीने का बीज, तीन वैरायटी, और तीन नहीं तीन छः हो गया, छः वैरायटी, फर्स्ट कतकी, लास्ट कतकी, लास्ट अगहनी, फर्स्ट अगहनी और लास्ट पूसी और फर्स्ट पूसी, ये छः तरीके के बीज इन्होंने तैयार किया हुआ है।
हम्म छः।
एक थोड़ा बहुत अनुमान लेंगे कि इसमें कितना खर्च आ जाता है?
सर इसमें <coughs> इसका खर्चा दवा दारू पर है।
हम्म।
अगर मौसम साथ दे तब तो ठीक है, नहीं साथ देता है तो मानिए कि तीन बीघा में कम से कम लाख रुपये के खर्चा आएगा।
हम्म। तीन बीघा में लाख रुपया, मतलब खर्च तो बहुत आता है, क्या उस हिसाब से मतलब इनकम हो पाता है?
मान लीजिए कि हमारा दोसर कोई ना रोज़गार है ना दोसर अथी है तो हम यही करते हैं, इसी में हम आप जुड़े रहते हाँ हाँ बस बस इसी में है सब।
हम्म। मतलब संतुष्ट है इस काम को कर कर के संतुष्ट है। और एक बात आपसे पूछना चाहेंगे कि सरकार भी काफ़ी सारी योजना किसानों के लिए करती है, देती है, लेकिन काफ़ी सारे किसान ये कहते हैं कि नहीं हमको मिलता नहीं है।
तो हमको कहाँ मिलता है?
नहीं मिलता है, मतलब गवर्नमेंट से कोई फ़ायदा नहीं।
ना हमको कहाँ कोई कोई कौन फ़ायदा है?
तो वही चीज़ सिर्फ कागज़ों में ही सिमट करके रह जाता है। गवर्नमेंट का किया हुआ सारा वादा कि हाँ हम ये किसान के लिए कर रहे हैं, लेकिन किसान को धरातल पे वैसा कुछ मिलता नहीं है।
ना।
तो चलिए ठीक है, अगर किसी को बीज की ज़रूरत हो आपसे संपर्क करे तो उसके लिए तो आप बीज मुहैया करवाइएगा।
हाँ। हाँ हाँ दे दिवाएँगे कुछ कुछ देंगे।
हाँ, और ये इसका कटने का समय कब है?
अब तो कटेगा ही पाँच सात रोज में कटेगा।
हम्म, हर यहाँ पे अलग अलग वैरायटी अलग अलग समय पे कटने के पश्चात इसकी प्रक्रिया कुछ बताइए।
हाँ हाँ हाँ। है ना, प्रक्रिया है ना, इनको जाकना पड़ता है, चार रोज पाँच रोज में देखना पड़ता है जाक खोल कर कि हुआ है तैयारी कि नहीं हुआ है, तब न ये पिटाएगा, तब न ये घामा डलाएगा, पोसाया जाएगा, फटकाया जाएगा, चलनी लगेगा, बहुत प्रक्रिया है।
हम्म। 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 अच्छा, चल चलनी मतलब जैसे चलनी से अगर आप चालते हैं तो ज़्यादा कारगर कौन सा बीज होता है, जो बड़ा दाना या फिर?
हाँ हाँ बड़ा दाना बड़ा
अच्छा, और छोटा दाना जो है वो नष्ट हो जाता है या कि उसको भी बेचा जाता है?
ना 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 वो, वो
ऐसा नहीं है कि हाँ बड़ा वाला जो दाना है उसको कुछ रेट उसका अधिक कर दिए, छोटे वाले को कम, तो छोटे वाला का जर्मिनेशन नहीं होता है?
ना, ना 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 ना। ना होता है लेकिन कम होगा उसका, मानिए कि ग्रोथ ग्रोथ जितना होगा वही न करेगा, ग्रोथ हिसाब से ना वही सब।
हम्म। हाँ हाँ। अच्छा, बीमारी इसमें कौन कौन सा मुख्य रूप से बीमारी आता है इसमें?
अभी तो सर लटकनवा लगा है, अभी तो दवा हम काले ले आए हैं तीन बाईस तेईस सौ रुपये का।
लटकेनवा जैसे यहाँ पे कुछ दिख रहा है कोई लटकेनवा?
ये यहाँ नहीं जब दवा मारता है मशीन से ना तब वो लटकता है कीड़ा, उसके बाद लाही है, पचास तरह का इसमें बीमारी है।
हाँ हाँ। अच्छा, हाँ हाँ। अच्छा। ओ, मतलब हर चीज़ का बारीकी से ध्यान रखना पड़ता है।
हाँ बस।
तो कृषि कार्य में कोई भी खेती आसान नहीं है, कृषि कार्य में हर खेती मुश्किल ही है, हर काम मुश्किल ही होता है। और चलिए, आपको मतलब आशा करता हूँ कि इस साल आपका बीज और अच्छा रेट में बिके और बढ़िया आपका खेत तैयार हो, बीज तैयार हो, आगे आप और तरक्की करें, अच्छा इनकम कमाएं और फिर मिलेंगे आपसे हम, तब तक के लिए धन्यवाद।
ठीक ठीक ठीक।